हेलो दोस्तों, कैसे आप सब लोग? मैं हूँ Actor Harshad. ये जो पंछी आप देख रहे हैं, ये sparrow, ये हरे पत्ते लाकर हमारे गॅलरी में घर बना रहे हैं। ये देखिए हरे पत्ते, ये किसी ग्रास के पत्ते हैं। इन्हें वो हर रोज लाकर जुड़ाकर अपना घोंसला बना रहे हैं। ये देखिए इस तरह का ये शुरुआत है। ये देखिए, ये ऐसे हरे पत्ते लाते हैं किसी ग्रास के और हर रोज लाते हैं, हमारे गॅलरी में फेंकते हैं और वहाँ से उठाकर ऐसे घर बना रहे हैं। हर साल ये पंछी, ये जो sparrow है, वो अपना घोंसला हमारे गॅलरी में बनाते हैं। ये देखिए किस तरह वो अपना घोंसला बना रहे हैं। ये देखने में अच्छा लगता है। बहुत क्यूट प्रोसेस होती है इन पंछियों की। ये एक ही पंछी नहीं, दो पंछी है। दोनों साथ मिलकर ऐसे हरे पत्ते लाते हैं और हमारे गॅलरी में घर बनाते हैं। ये देखिए, ये दूसरा पंछी भी आ गया। ये दोनों मिलकर हमारे गॅलरी में अपना घोंसला बना रहे हैं। ये देखिए इस तरह ये यहाँ पे नीचे डालते हैं, यहाँ पे फेंकते हैं और बाद में यहाँ से उठाकर अपने घोंसले में रखते हैं। ये देखिए, बहुत अच्छा लगता है ये सब देखने के लिए। ये देखिए, हर साल हमारे यहाँ गॅलरी में अपना घोंसला बनाते हैं, हमारे घर के गॅलरी में। ये देखिए, ये शुरुआत है घर की, घोंसले की शुरुआत है इनके। ये देखिए, हर सुबह और दोपहर को आते हैं। ये मैंने हर रोज़ एक वीडियो बनाया है, बारह पंद्रह दिन तक हर रोज़ एक वीडियो बनाया है। ये दो पंछी, ये अलग तरह के sparrow हरे पत्ते इकट्ठा करते हैं और इस तरह का घोंसला बनाते हैं। ये देखिए, अभी ये सेवेंटी परसेंट घोंसला पूरा हुआ है। ये देखिए, एक पंछी अपने घोंसले में सब हरे पत्ते को अच्छी तरह से सेट कर रहे हैं।
लगभग इंसान की तरह ही इनका काम होता है। ये देखिए, ये दो पंछी, ये sparrow है अलग तरह के। ये आपके घर के आसपास आपने इससे पहले भी देखे होंगे। बहुत क्यूट प्रोसेस होती है इनकी। ये मैं हर रोज़ वीडियो बनाता हूँ। उन दोन, दोनों पंछियों पर नज़र रखता हूँ। ये देखिए, ये मेरे हाथ में आ सकता है, इतना पास है ये घोंसला, लेकिन मैं कभी हाथ नहीं लगाता, उन दोनों पंछियों को कभी डिस्टर्ब नहीं करता। ये देखिए, अभी लगभग 80 परसेंट घोंसला पूरा हुआ है। ये देखिए, ये रोज़ ऐसे हरे पत्ते किसी खेत में जाकर लाते हैं, इकट्ठा करते हैं और बाद में अपने घोंसले में सेट करते हैं। ये देखिए, ये यहाँ से एंट्री है घोंसले में जाने की। ये देखिए, ये दो पंछी ऐसे हरे पत्ते लाते हैं और घोंसला बनाते हैं। और ये मैंने रात को शूट किया है। ये देखिए, यहाँ से एंट्री है घोंसले में जाने की। इसके अंदर अभी वो दोनों पंछी हैं और मुझे ऐसा लगता है कि उनके अंडे भी होंगे इसके अंदर। वो अभी रात को इस घर में अपने घोंसले में बैठते हैं। ये देखिए, ये रात को मैंने शूट किया है। ये पूरा एक महीने के बाद का घर है। ये देखिए, ये यहाँ से एंट्री है। इसके अंदर वो दोनों पंछी बैठे हैं। अच्छा लगता है। Thank you.